नमस्कार दोस्तों, Kiran की रसोई में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, नवरातन के महीने में कुछ चटपटा खाना है तो ये वाली रेसिपी आप ट्राई कीजिए, ये बहुत ही अच्छी लगती है और चाय के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो हमने ले लिया गैस पे एक कढ़ाई और गैस ऑन करके इसमें हम दो चम्मच घी डालते हैं और घी को पिघलने देते हैं। अब आधा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे और साथ ही दो तीन हमने हरी मिर्च काट लिया, उसको डाल देते हैं और एक सेकंड इसे भुनने देते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देंगे सेंधा नमक, स्वाद अनुसार डाल देंगे और थोड़ी सी हम इसमें हल्दी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह चला लेते हैं। थोड़ा सा एक दो सेकंड इसको पका लेते हैं अच्छे से। अगर आप हल्दी नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हल्दी मेरी पक गई है। तो अब हम डालेंगे यहाँ पे उबला आलू, हमने उबाल के इसे काट लिया है अच्छे से छोटे छोटे और इसको डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेते हैं। और इसे इसी तरह चलाते हुए लगातार पाँच से छः मिनट इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारा जो आलू है वो अच्छे से क्रिस्पी और करारी बने। तो इसी तरह हम इसे दो दो मिनट के बाद इसे चलाते रहेंगे और इसे पकाते रहेंगे। तो एक बार और चला लेते हैं इस आलू को और हमारा आलू जो है वो लगभग पक गया है। तो इसी तरह दो मिनट और पका लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए आलू हमारा पक गया है। तो अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह इसे चला लेते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो इसी तरह चलाते हुए इनको भी अच्छे से पका लेते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देते हैं। तो थोड़ा चलाते हुए इसे ठंडा कर लेते हैं। तो चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे प्लेट लेंगे और इसमें निकाल लेंगे। और ये चाय के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। आप चाहे तो कुट्टू की रोटी बना के उसके साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद मेरी वीडियो देखने के लिए।